आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण एवं कौशल संवर्धन योजना के अंतर्गत महिला एवं बालिकाओं के लिए निःशुल्क RS-CSEP course के बारे में। आपको इसके लिए आवेदन किस प्रकार से करना है और RS-CSEP course होता क्या है, इसका पाठ्यक्रम क्या रहता है और नज़दीकी IT केंद्र समेत संपूर्ण जानकारी भी अपनी चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें ताकि संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से पता चल सके। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल chiniya classes पर पहली बार पधार रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण एवं कौशल संवर्धन योजना। तो इच्छुक बालिकाओं एवं महिलाओं से निम्नलिखित तीन कंप्यूटर आधारित पाठ्यक्रमों के आरकेसीएल के माध्यम से निःशुल्क प्रशिक्षण हेतु आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत RSCIT course करवाया जा रहा है, RSCFA course करवाया जा रहा है और RS-CSEP course करवाया जा रहा है। तो इन कोर्सों के लिए यदि आप किसी एक के लिए आवेदन करना चाहते हो तो आवेदन करने की जो अंतिम दिनांक रहेगी 15 जनवरी 2022 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो आज अपने इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे RS-CSEP course के बारे में, जितने भी इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां सब पे अपनी चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा यदि आप RSCIT course और RSCFA course के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल पे इसके लिए अलग-अलग आपको वीडियो मिल जाएगी। हमने ऑलरेडी वीडियो कर रखी है तो वहाँ पे इनसे संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ सब आपको वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगी। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम इन वीडियो की लिंक दे देंगे ताकि आप शक्ति प्रशिक्षण एवं कौशल संवर्धन योजना तो क्या होता है RS-CP course, तो महिलाएं या बालिकाओं को निःशुल्क spoken English and personality development प्रशिक्षण, तो इस कोर्स का पूरा नाम। तो माननीय मुख्यमंत्री महोदय, राजस्थान सरकार ने महिलाओं के सर्वांगीण सशक्तिकरण के उद्देश्य से बजट घोषणा संख्या 120 वर्ष 2019-20 में राशि 1000 करोड़ की इंदिरा महिला शक्ति निधि के गठन की घोषणा की थी और उक्त निधि का उपयोग महिलाओं को उद्यम स्थापना हेतु सहयोग, आधुनिक अनुसंधान हेतु सहायता, कौशल विकास हेतु प्रशिक्षण, जागरूकता हेतु शिक्षा तथा पीड़ित महिलाओं के लिए पुनर्वास संबंधी गतिविधियों के लिए किया जाएगा। उक्त निधि से महिलाओं को इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण व कौशल संवर्धन योजना के अंतर्गत राजस्थान नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड अर्थात आरकेसीएल के माध्यम से spoken English and personality development का निःशुल्क प्रशिक्षण है वो प्रदान किया जाएगा ताकि महिलाओं का व्यक्तित्व विकास हो सके तथा उन्हें रोजगार व स्वरोजगार के अवसर भी प्राप्त हो सके। अब देर का नीचे इसका उद्देश्य है तो इसको भी अपने देखते हैं।
तो इसमें दे रखा है महिलाओं के सर्वांगीण विकास हेतु आवश्यक है कि वह आर्थिक रूप से स्वावलंबी हो ताकि निर्णय प्रक्रिया में अपना योगदान दे सके। चूँकि वर्तमान रोजगार हेतु अभ्यर्थी को स्पोकन इंग्लिश का ज्ञान होना अनिवार्य है, अतः महिलाओं को स्पोकन इंग्लिश तथा व्यक्तित्व विकास प्रशिक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण व कौशल संवर्धन योजना के अंतर्गत आर के सी एल के माध्यम से spoken English and personality development personality development का निःशुल्क जो प्रशिक्षण है वो दिया जा रहा है। फिर अपने बात करें आगे दे रखा है पाठ्यक्रम में पात्रता, तो कोर्स का संक्षिप्त विवरण दे रखा है। स्पोकन इंग्लिश का ज्ञान और व्यक्तित्व विकास प्रशिक्षण इसके अंतर्गत आपको सिखाया जाएगा। और इसमें दे रखा है अवधि, तो कितनी अवधि का ये जो पूरा प्रशिक्षण है तो 130 घंटे अर्थात दो घंटे प्रतिदिन और सप्ताह में आपको पाँच दिन ये कोर्स के बारे में यदि आप इसमें एडमिशन लेते हो या आपका चयन होता है तो सिखाया जाएगा। फिर अपनी बात करें तो आयु की बात करें तो आयु आपकी है वो 16 से 45 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। प्रशिक्षणार्थी जिस वर्ष प्रशिक्षण लेने का इच्छुक है उस वर्ष की जनवरी से एक जनवरी से आपकी जो आयु की कैलकुलेटिंग अर्थात गणना है वो की जाएगी। और इसके अलावा बात करें शैक्षणिक योग्यता की तो बारहवीं पास महिला या बालिका, यानी कि आपने बारहवीं उत्तीर्ण कर रखा हो, इसके अलावा महिला और बालिकाओं के लिए ये कोर्स निःशुल्क रहने वाला है। फिर आगे दे रखा आवेदन एवं चयन प्रक्रिया, तो योजना के अंतर्गत पात्र अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे तथा निर्धारित तिथि तक प्राप्त आवेदनों पत्रों के आधार पर विभागीय निर्देशानुसार आरकेसीएल द्वारा वरीयता सूची अर्थात मेरिट तैयार की जाएगी। और ये तैयार करने के बाद उपनिदेशक, सहायक और या फिर निदेशक महिला अधिकारिता के लॉगिन पर उपलब्ध करवाई जाएगी। उपनिदेशक या सहायक निदेशक महिला अधिकारिता लॉगिन में उपलब्ध वरीयता सूची की जांच कर, यानी कि मेरिट लिस्ट आपके आवेदनों के आधार पर मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। उसके बाद में ये जो महिला अधिकारिता का पोर्टल है वहाँ पे उपलब्ध करवाई जाती है। फिर वहाँ पे इसका फिर से चेकिंग किया जाएगा। उसके बाद में जांच कर निर्धारित लक्ष्यों के अनुसार प्रशिक्षणार्थी का ऑनलाइन चयन करने हेतु आरकेसीएल के प्रतिनिधि का सहयोग लिया जा सकता है। निर्धारित लक्ष्यों से अधिक आवेदन प्राप्त होने की स्थिति में प्रशिक्षणार्थियों का चयन निम्नलिखित वरीयता के आधार पर किया जाता है, यानी कि आवेदन संख्या से ज़्यादा प्राप्त हो जाते हैं तो फिर कुछ यहाँ पे जो क्राइटेरिया दे रखे हैं इसके आधार पर इन लोगों को वरीयता दी जाएगी। इनको भी अपने देख लेते हैं। तो इसमें दे रखा है विधवा एवं तलाकशुदा या परित्यक्ता, हिंसा से पीड़ित महिला, ऐसे प्रशिक्षणार्थी जिन्होंने कक्षा बारहवीं राजकीय विद्यालय से उत्तीर्ण की है एवं स्नातक यानी कि डिग्री अर्थात ग्रेजुएशन भी कर रखा है, ऐसे प्रशिक्षणार्थी जिन्होंने कक्षा बारहवीं राजकीय विद्यालय से उत्तीर्ण की है एवं उनकी आयु है वो पच्चीस वर्ष हो या उससे अधिक हो, ऐसे प्रशिक्षणार्थी जो स्नातक है यानी कि ग्रेजुएशन कर रखी है तो इनको इस आधार पे वरीयता दी जाएगी मेरिट लिस्ट में। उक्त श्रेणियों के अभ्यर्थियों के चयन के पश्चात शेष रही सीटों हेतु कक्षा बारहवीं के प्राप्तांकों के आधार पर वरीयता सूची तैयार की जाएगी। समान प्राप्त अंकों की स्थिति में अधिक उम्र वाले जो परीक्षणार्थी है उनको वरीयता इसके अंतर्गत दी जाएगी। आवंटित सीटों में 18 प्रतिशत सीटों पर अनुसूचित जाति और 14 प्रतिशत सीटों पर अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। संबंधित वर्ग में अनुपलब्धता की स्थिति में अन्य से भी भरा जाएगा।
तो योजना के अंतर्गत आवंटित वार्षिक वार्षिक लक्ष्यों की 30 प्रतिशत सीटों पर प्रशिक्षण बैक टू वर्क योजना के तहत पंजीकृत महिला अभ्यर्थियों को करवाए जाएंगे। इस हेतु परीक्षार्थियों को की जो सूची है पृथक से आरकेसीएल को उपलब्ध करवाई जाएगी। तो ये पूरा इसमें सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। बात करें इसमें ज़रूरी डॉक्यूमेंट क्या लगाने होंगे या चाहिए होंगे, तो आयु सत्यापन हेतु कक्षा दसवीं की जो मार्कशीट है वो चाहिए होगी, बारहवीं की जो आपकी मार्कशीट है वो लगानी पड़ेगी क्योंकि न्यूनतम इसमें योग्यता बारहवीं पास रखी गई है। विधवा के प्रकरण में पति का मृत्यु प्रमाण पत्र, तलाकशुदा के प्रकरण में तलाकनामा और परित्यक्ता की स्थिति में परित्यक्ता का जो शपथ पत्र है वो भी आपको लगाना होगा। हिंसा से पीड़ित महिला के प्रकरण में एफ आई आर की जो प्रति है वो भी आप लगा सकते हो। इसके अलावा अनुसूचित जाति या जनजाति कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो जाति प्रमाण पत्र भी आपको साथ में लगाना होगा। बारहवीं कक्षा राजकीय विद्यालय से उत्तीर्ण करने के साक्ष्य में बारहवीं कक्षा की उत्तीर्ण जो प्रमाण पत्र है या ट्रांसफर सर्टिफिकेट भी आपको आ, आप लगा सकते हो। तो ये रहेगी इसमें जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट है उसके बारे में जानकारी। और फिर अपने बात करें तो फिर आगे कुछ जानकारियाँ देख दे रखी है और इसमें आपको रेगुलर जाना पड़ेगा, यानी कि इसमें दे रखा है कि आपकी जो उपस्थिति है सेंटर पर जहाँ पे आपको प्रशिक्षण दिया जा रहा है कम से कम पैंसठ प्रतिशत होनी चाहिए। यदि आपका जो उपस्थिति है वो पैंसठ प्रतिशत से कम है तो आपका जो लर्नर कोड है वो भी जारी नहीं किया जाएगा। तो ये पूरा इसमें इसमें आपको निरंतर रूप से रोजाना जाके और दो घंटे या तीन घंटे जितना भी प्रशिक्षण का समय दिया रखा है उतना आपको पूरा करना होगा। फिर अपने बात करें तो निरीक्षण एवं पर्यवेक्षण, यानी कि जहाँ से भी आप कर रहे हो उसका समय समय पर निरीक्षण जो विभागीय अधिकारी है उनके द्वारा भी किया जाएगा। और फिर अपने बात करें तो इसके लिए आवेदन करने के लिए जो निर्धारित प्रारूप है वो इस प्रकार का आपको भर के और जमा करवाना होगा, या फिर आप ई मित्रा या जो भी ऑनलाइन केंद्र है वहाँ से भी इसको ऑनलाइन रूप से भर के और जमा करवा के आप अपना ऑनलाइन आवेदन है इसके अंतर्गत करवा सकते हो। और यदि आपको ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन और प्रारूप ये चाहिए तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप सबको प्राप्त डाउनलोड करके प्राप्त अच्छे से करके और भर के इसको जमा करवा सकते हो। फिर अपने बात करें तो आपका नज़दीकी जो केंद्र है वो क्या रह सकता है, तो इसके अंतर्गत ये पूरी लिस्ट दे रखी है जहाँ जहाँ इसके सेंटर रहने वाले हैं आपको इसके अंतर्गत सेंटर भी भरना पड़ेगा। तो आप जिस भी ज़िले से बिलोंग कर, करते हो उस ज़िले के अकॉर्डिंग यहाँ पे जितने उस ज़िले में सेंटर है तो सब सेंटरों की जानकारी ये लिस्ट में दे रखी है। संपूर्ण लिस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लें, वहाँ पे भी आपको ये लिस्ट पूरी मिल जाएगी। या वहाँ से आप अपने ज़िले के अंदर जो भी इसका केंद्र है उसको देख के और भर सकते हो। तो ये थी इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से पसंद और समझ आई होगी। वीडियो उपयोगी लगी है तो लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।